है यह जाए आपका मेरी चैनल पर जीवानगी में आश्ता मेरा वडियो टॉपिक ब्यूटिफुल टू कॉवस और आहाम केडिल फ़ाम ग्वालबाडी तो आहाम केडिल फ़ाम को कॉंटेक्ट नमरी स्क्रीन पर दिया हुआ है जिन भाईयों को भी यह दो खुब्सुरत से जानवर शाहिए वो इन नमबरों पर कॉल कर सकते हैं ठीक है यह देखें फैंट्स यह पहला जानवर जो के एक वाईड जानवर है माशारला से बहुत ही खुब गुलाई का यह जानवर है आहाम केडिल फ़ाम का यह देखें बहुत ही खुब्सुरत गुलाई का जानवर है फैंट्स बहुत ही हेवी बेड जानवर है एकदम गोल गाल सा जानवर और इसकी पूट की बनावड देखी एकदम खड़े पूट का जानवर है और माशारला बहुत ही खुपसरस सा जानवर है तो चलते हैं इस जानवर को पहले हम लोग देख लेते हैं ये देखी गुलाई देखें इस जानवर की बहुत ही उंदा गोलाई तो आईहाम कैडल पॉर्म से ये बहुत ही खुबस नायाब से जानवर सीने की चोड़ाई देखें इस जानवर की माशा लगा एक्टम भरा हुआ जानवर है सबर्दस गोलाई माशनल लाइक बहुत ही खुब्सवा जानवर में आप लोगो दिखा रहा हूँ आयाम का डिपाम का ये देखें पहतिरीन गुलाई जबके ये वीडियो बने हुए आपका अरॉण 20 दिन से उपर हो चुगा है उस वक्त की उलाई में आप लोगो दिखा रहा हूँ अभी ये जानवर और भी अच्छा गुरू हो गया है फ्रेंड्स शौकी नजरात अच्छे तरीके से जानवर को हर एक तरह से देखें ये देखें पाफरेबाब पुरा धुआ उड़ा दे रहा है यहां से बाद धुआदार यानवर एफ्रेंड्स ये देखें मशाला एक्दम फुल एग्रेसिव जानवर है और इसके खुब्सूर्ती तो मत पुशिए बेंदेहा खुब्सूर्ती का ये जानवर आई हाम के डिलफॉर्म गॉल बाड़ी 2020 के ये एक बहुत ही बहतरीन जानवर एफ्रेंड्स मशाला एक्दम धुवेदार जानवर है पाफरेबाब बालू में इस तरीके से ये तॉड़ रहा है आप लोग बेख सकते हैं इसको एक्दम चेंचल जानवर है फ्रेश जानवर है तो हर तरीके से मैं इस जानवर को आप लोगों को गुरा-गुरा कर दिखा दे रहा हूं ये जानवर जिस भाई की नजर में आएगा मैं 100% ये गैरेंटी के साथ कहता हूं कि इस जानवर को देखकर काफी लोग इसके पीछे जरूर आएंगे क्योंकि इस ती रगी है ये देखें इतना भड़क कर आ रहा है ये जानवर अंदर जबर्दस खुबसूरती है ये पहतरीन जानवर आपका आयहाम कैडल पार्म का एक बहुत खुबसूरत गुलाई ये साथ है तो फाइनली फ्रेंड्स ये जानवर अपने पोजिशन को पहुंच चुका है तो अ देखें तीन कलर कॉंबिनेशन में ब्लैक वाइट ब्लैक ये भी एक बहुत हेविवेड यानवर इफ्रेंड्स और इससे देखकर आप लोगों को कुछ याद आ रहा होगा इसका लुक एकडम अल्लावारिस का डिल पार्म का किट कैट का तरह है ये पुरा उसी पैटन का जानवर ईफेंड्स और माशालिए एक बहुत अच्छी गुलाई के साथ है आप लोगों के सामने में वाजिर कर रहा हूं इस जानवर को पीप ज मैं है जानवर है इस कलर पैटन के जानवर के शौकिन बहुत है तो एक तो हम लोगों ने अल्ला वारिस के डिल फॉर्म में कटकैट को देख लिया है और यह तूसरा जानवर आपका आईहाम के डिल फॉर्म में है क्योंकि पुरा वही पैटन का जानवर है आप देख सकते हैं तो इस जानवर को भी आप लोग अच्छे तरीके से देखें चोड़ाई देखें सुने की बड़े जालर का जानवर है और बहुत ही खुब्सूरत रंगो रूप का यह पहत्रीन जानवर आईहाम के डिल फॉर्म का है मशाले बहुत ही खुब्सूरत सा जानवर है इसकी गोलाई मुझे बहुत ही प्रसंद आई और इस कलर पैटरन की जानवर तो बहुत ही दिल्चस्प होते हैं देखने में जालर देखें इसके एक्दम बड़ी जालर का जानवर है परेंट बहुत ही खुब्सूरत से चहरा बड़ा सा पूट एक्दम खड़ा पूट का जानवर है और यह बहुत ही पहत्रीन गोलाई है इस जानवर की बापने बाप यह जानवर भी अपने में इसे देखकर मुझे काफी डर लग रहा है यह देखें इससे पहले यह किट कैट के तरह थोड़ मरोड लागना शुरू कर दे क्योंकि टंगरूप और चहरा वैसा ही है और उसी पैटर्न का जानवर है मश्याला से मुझे यह पैटर्न के जानवर बहुत ही प्यारे लगते हैं बहुत ही खुपसुर लगते हैं चलते हैं फ्रेंट से पाइनल इस जानवर को अंदर की तरह उनों को रख देते हैं यह देखें एक्तम चौड़े सीने का जानवर तो आईहाम केडिल पॉर्म में भी इस कलर का जानवर आप लोगों के लिए अवैलेबल है शौकी नजरात जिन भाईयों को भी जानवर चाहिए वो आईहाम केडिल पॉर्म के ओनर से राप्ता कर सकते हैं और अपने जानवर के लिए बात कर सकते हैं ठीक है तो ये भी जानवर अपने पोजिशन को आ चुका है तो उमीद करता हूँ फ्रेंट्स ये वीडियो अपनों वो अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो फ्रेंट्स ने चैनल को लाइक किए सबस्क्राइब कियो और शेयर किए और प्रेस अब लाइक एन असलाम वालेकुम और लाफिस